गूगल पिक्सल का एक और लेटेस्ट अपडेट आ चुका है जिसके अंदर काफी कुछ इंप्रूवड की गई है बड़ इंप्रूव्मेंट करने के बावजूद भी हमें कुछ-कुछ प्रॉलम देहने को मिल जाता है और इसके जितने भी अपडेट अभी तक आये हैं हर ए वरजन की तो वो हमें अंडौइट 10 पर ही देखने को मिलता है सिक्योर्टी पेच बिलकुल हमें लेटेस्ट देखने को मिलता है जो कि 5 अच्छ 2020 का है 1 सिटमबर 2019 का यहां कर आपको देखने को मिलता है गूगल प्लेट सिस्टम अपडेट जो कि कुछ ज़्यादा ही और न लॉंगर यूज कर पाओ और नेक टाइम ओटी अपडेट यहां पर देख पाओ क्योंकि अगर वर्ग है तो भाई कोई भी लॉंगर यूज नहीं कर पाएगा और यहां पर फिक्स है तो भी कोई यूज करके इसके ओडिया का वेट कर सकता है यहां पर आपको टेखनी को मिलता है नेपर जिसका इनिमिशन वगर थाओ से इंप्रूट किया गया और काफी जादा स्मूद किया गया है पहले वाले ब्यूल्ड के मुगावले जो कि तेखनी में काफी जादा अच्छा सा फिल देता है वहीं पर सेक्योर्टी की बात करें त वह काफी हद तक fix हो गया है तब काफी जादा फास्ट देखनी को मिलता है इंप्रूब्मेंट नहीं प्रॉट हुआ है और इंप्रूब्ड हुआ है पहले के मुखावले ठीक है यहां पर में स्ट्रोज में सॉरी साउंड की प्रॉफाइल में आते तो वहीं साई चीज़े देखने को मिलता है ति गूगल पिक्सल डिवाइस का रोम है जिसके वज़से आपको यह मैं का साउंड इन्हेंसर यहां पर देखने को नहीं मिलता है बट उमीद करते हैं इन फ्यूचर एड़ कर दिया जाए जो ज्यादा बेटर रहेगा बट इसके चांसे कम हैं वहीं पर डिस्प्लेइ के अंदर आते हैं तो आपको सेडियोडोल और डार्क मूट का एक ओप्सन देखनी को मिलता है जिसके नुसार आप टाइविंग सेट कर सकते हो अपने डार्क मूट को आटो इनेवल और डिसेवल होने के लिए वहें पर वाल पेपर स्टाइल से देखनी को मि यहाँ पर पहले एक प्रॉलम आ रहा हा था हमें ब्राइटनिस को लेकर कियो कि इसको पहला एक प्रॉइव मैं ब्राइट किया था टेक सबस्त्सक में आपपर मैं जाया था जो एक साथ टर्न होता है तो यह भी आपको फिक्स्ट मिलता है जो गूगल का EUI है वो भी इंप्रूव्ट किया गया है जिसके आपको और पहले के मकाबले इंप्रूव्मेंट देखने को मिल जाती है यहां पर जो इसका बाइडिफोल्ट कैमरा है यह बिल्कुली अपडेट इसके अगर बेंचमार्क की बात करें कि क्या में मिलता है तो जो टोटल असकोर निकल के आया है वो है 249955 का तब जितने बार इसे लन करोगे उतने बार को डिफरेंट डिफरेंट असकोर्ट टेहनिकों मिलेगा कभी नीचे तो कभी उपर कभी लो तो कभी हाइड तो यह सकोर है जो एकर नहीं रहता है बर अगर आप गेमिंग करना चाहते है तो कर पाओगे दिक्कत ज्यादा नहीं आएगी वहाई पर हम बात करें L1 की सपोर्ट की तो गाइज अभी तक L1 का सपोर्ट यहां पर प्रोवाइड नहीं किया गया है तो आपको LCD का इन सपोर्ट टेहनिकों मिलता है उमेद करते हैं कि इन फ्यूचर इसे भी जो फिक्स किया जाएगा ताकि हम नेट्फिलिक और अमेजन प्राइम का फुल बेनिफिट यहां है जो ले पाएं और साथ से पहले ब्लोजूत का प्रोल्म रहा था वो फिक्स हो गया है अगर आप यहां पर डियू या एर इफेक्ट्स वगएरा यूज करना चाहते हो तो वह चीज आप यहां पर इसली यूज कर पाऊगे कोई इस देहने को नहीं मिलेगा लेकिन अभी तो थोई बूद कमया मिल जाती है जैसे के DRL Info का थोई बूद Extra Battery Drain का और अगर आप Geo User सो तो थोई बूद नेट्रॉफ फ्लेक्ट्वेशन का जबके GSM अगर और और भी कई सारे चीज़े इंप्रूट की गई है ताकि नेट्रॉफ काफिया जासा कि फिल भी आपको यहा आपको कोई भी प्रॉब्लम ज्यादा नहीं आती है आप नर्माल है जो यूज कर पाओगे बट फिर भी फ्लेक्ट्वेशन तो रहता ही रहता है तो यहां पे इंप्रूब्मेंट काफी अच्छी हुई है लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट फीचर अभी भी मिसिंग है जो कि अगर एट हो जाए तो हम इसे डेली ड्राइवर के रूप में काफी एज़ी है जो यूज कर पाएंगे जो कि इस लों को काफी ज्यादा बहतर बनाता है आई होप सब्सक्राइब करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुर ही ना बोले तो मिलते हैं नेक्स अबस्टास करें तो में कर दाहां कर पाएंगे।